नाजरीन फ्रांसिसी राश्पती एमनल मैकरॉन ने गज़ा के दक्षण में बहां की आम जनता को सुरक्षुश शित्रों में बेजने के इसराइली मनसूबे को सिरे से खारिच कर दिया है और कहा है कि दुनिया में जिन्दगी बचाने का सिर्फ एक ही तरीका हो सकता है वो है युद्विराम यानि के जंग बंदी आपको बता दे कि वो पैरिस में एक हंगामे इजलास को अटेंट करने के लिए पहुचे थे ये एक हुमानिटेरियन कांफरेंस थी जिसमें राजनि बच्चे पर इसराइल के हमलों की कोई बुनियाद ही नहीं है असल में आज वहां पर बेवजा नागरिकों पर बंबारी की जा रही है बच्चे महिलाएं बूड़े सम बंबारी का शिकार हो रहे हैं और उन्हें मार दिया जा रहा है जंग के लिए तो ये कोई बेस नहीं ह आखिर किस base पर कौन सी ऐसी वज़ा है जसको बुनियाद बनाकर इस्राइल ये सब कर रहा है इसलिए वो इस्राइल से युद रुकवाने का आवाहन करते हैं यह मैकरॉन ने साफ कर दिया दुनिया के सामें मैकरॉन ने गजा के दक्षण में सुरक्ष शेत्रों के प्रस्ताव को एक बहुती बुरा विचार बताया इसराइल का जो सेक्योरिटी की गारेंटी नहीं देता है क्योंकि इसमें गजा के लोगों के लिए कोई भी पॉलिटिकल एग्रिमेंट मौजूद नहीं था जो ये प हमायत भी सुनने को मिली के हाँ ये ठीक भी है लेकिन मैकरॉन ने इसके लिए अभी मना कर दिया मैकरॉन ने गजा के लोगों की मदद करने के लिए कुछ इंडिवीज्वल नैशनल इनिशेटिव को एक साथ लानी की कोशिश की है साथ ही इंसानियत के नाम पर जंग बंद पॉलिटिकल लीडरान है दुनिया भर के उनका जो सोचना है वो मैच नहीं कर रहा है वो क्लैश कर रहा है इसी वज़े से ये जंगबंदी भी नहीं हो रही है बहीं जो इसराइल की तजवीज है कि एक हुमानिटेरियन कोरिडोर बनाया जाए और उस प्रपोजल को अभी खारीच किया गया है दोस्तों इसराइल ने पारिस मेलन में मैकरॉन के इंविटेशन को ऐसे विकार कर दिया था इसराइल में इसराइल को भी आने को कहा गया था लेकिन नितनियाहू ने अस ص loud मना कर दिया लेकिन फिलस्तिनी प्रधान बंदरी महामद शतै इसमें भाग ल लोगों को दक्षण में जाने के लिए मजबूर करने की जो ये इसराइली योजना है इसकी हमायत बिलकुल ना करें इस पूरे मामले पर मैकरों ने कहा है कि वो सम्मेलन के आखर में इसराइली अधिकारियों से बात करेंगे और इसके बाद उन्होंने बात भी की लेकिन नती कि और क्यों बाकी देश भी इस मंसूबे इस प्रपोजल को सीरे से नकार रही है यह सोचने वाली बात है आपका क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले पर कॉमेंट बॉक्स पे जरूर बताईएगा देखते रहे यह दानिश्यू झाल झाल